Hello friends, this is Jai Prakash Tiwari and welcome to my YouTube channel RVC classes. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 10th के लिए साइंस के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। सभी प्रश्न जो है ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे और आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। आपको पता ही होगा कि इस बार जो है बोर्ड एग्जाम में लगभग थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट तो पक्का मानिए सभी बोर्ड एग्जाम जो है थर्टी परसेंट कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, चाहे आपके बिहार बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, Mp board हो, कोई भी हो। तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ अस्सी प्रश्नों का एक संग्रह रहेगा। सभी प्रश्नों को मैं आपको सॉल्यूशन भी बताऊंगा, इसलिए आपसे कहना चाहूँगा कि आप हमारे साथ बने रहें और आपको इसमें से कितने प्रश्न आते हैं आप उसको कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं। तो आइए देर न करते हुए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? The focal length of which mirror is negative. किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? तो जो आपका अवतल दर्पण होता है, अवतल दर्पण होता है जिसको हम कॉन्केव लेंस बोलते हैं, उसको हम जो है ऋणात्मक मतलब निगेटिव जो है फोकस लेंथ में डिनोट करते हैं। फ्रेंड्स, आपसे कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जो है जो क्वेश्चन है हमारे हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, इसलिए ये जो है हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए सेम हेल्पफुल रहेंगे। मैं यहाँ पर दोनों ही क्वेश्चन नहीं पढ़ पाऊँगा, हिंदी में पढ़ूँ और इंग्लिश में पढ़ूँ, इसलिए मैं सिर्फ हिंदी में उसको पढ़ के एक्सप्लेन कर दूंगा, आप इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं, मतलब समझ सकते हैं। तो फर्स्ट जो सेकंड क्वेश्चन है, दर्पण की फोकस दूरी एफ तथा वक्रता त्रिज्या जिसको आर से डिनोट करते हैं तो क्या संबंध होता है? तो F equal to R upon two होता है। मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स आप कहने का कि जो फोकस दूरी होती है, फोकल लेंथ होती है, वो वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, जिसको रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। ठीक, मतलब क्या हुआ कहने का कि अगर मैं बोलूँ कि आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है फोर सेंटीमीटर है, तो आपकी हम बोलें कि इसकी फोकस दूरी बताओ, तो फोकस दूरी कितनी होगी? फोर अपॉन टू मतलब टू सेंटीमीटर होगी। ठीक, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की जो न्यूनतम दूरी होती है वो पच्चीस सेंटीमीटर होती है। फ्रेंड्स, इसका आंसर होगा बी। और अगर बोलें कि सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की यहाँ पर न्यूनतम बोला है, अगर, अगर अधिकतम बोलें तो वो होती है अनंत होती है, इन्फिनिटिव होती है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग या वर्ण किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है? मतलब सबसे कम जो है प्रकाश कौन सा झुकता है? तो जब आप जैसे मान लीजिए आपका ये प्रिज्म है, यहाँ से कोई प्रकाश जाता है तो ये यहाँ पर आपको पता ही होगा कि ये ऐसे बढ़ जाते हैं, तो सबसे कम कौन झुकता है, मतलब यहाँ पर कम कौन सा रंग रहता है, तो वो होता है लाल फ्रेंड। जो लाल रंग होता है वो सबसे कम झुकता है और बैंगनी जो रंग होता है वो सबसे अधिक झुकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, मानव आँख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि होती है। जो मानव आँख द्वारा जो रेटिना के द्वारा जो इमेज बनाई जाती है वो कैसी रहती है? वर्चुअल रहती है, इरेक्ट रहती है, रियल एंड इन्वर्टेड रहती है। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर रहेगा फिफ्थ का बी रहेगा, रियल एंड इन्वर्टेड रहती है, मतलब वास्तविक और उल्टा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है, the colour of sky appears blue. आकाश का जो रंग होता है नीला क्यों प्रतीत होता है? तो जो आकाश के जो नीला होता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, जो प्रकाश में बैंगनी रंग होता है मतलब नीला रंग होता है, वो सबसे उसके प्रकीर्णन के कारण जो है प्रकाश का जो रंग, आकाश का जो रंग होता है वो नीला दिखाई देता है। किसी दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है, मतलब किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है? Which mirror make a large image of the object. तो सेवंथ का जो आंसर रहेगा फ्रेंड्स वो रहेगा बी, अवतल दर्पण जिसको बोलते हैं कॉनकेव मिरर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो जो निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष क्या होता है फ्रेंड्स? निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं लेकिन दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। ये अपने नाम का थोड़ा अपोजिट रहेगा, ध्यान, थोड़ा ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होना। निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं, दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। दूर दृष्टि दोष में क्या होता है? दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं और निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। जो यहाँ पर नाम में लिखा हुआ निकट दृष्टि दोष, मतलब समझो निकट का दोष नहीं है। अब पूछा है किस लेंस का प्रयोग करेंगे, तो मैं आपको एक ट्रिक बता दूंगा। एक होता है वर्ड याद कर लो आप, अवनी। अवनी, अव से क्या होगा? अवतल लेंस, और नी से क्या हो, नि, होगा निकट दृष्टि दोष, मतलब निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का यूज किया जाता है। तो आपका ये कंफ्यूजन हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा अगर आपने अवनी एक वर्ड याद कर लिया। तो मतलब क्या हुआ, अवतल लेंस का प्रयोग जो है निकट दृष्टि दोष में किया जाता है। तो यहाँ पर कौन सा आंसर होगा? सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। बीच निम्नांकित में से कौन उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाता है? मतलब कौन से विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाता है? तो जो ऑप्शन दिए हुए हैं उसका आंसर होगा गैल्वेनोमीटर। फ्रेंड्स जो वोल्ट मीटर होता है वो वोल्ट को डिनोट करता है, मतलब वोल्ट, वोल्टता प्रदर्शित करता है। और जो गैल्वेनोमीटर होता है और एक होता है अमीटर, यहाँ पर अमीटर आंसर नहीं दिया हुआ है, अमीटर जो है ये प्रयोग किया जाता है, लेकिन यहाँ पर गैल्वेनोमीटर दे रखा है, वो क्या होता है अल्प धारा के लिए, मतलब थोड़ी अगर धारा बढ़ रही है, थोड़ी थोड़ा बहुत उसमें करंट फ्लो हो रहा है, तो उसके लिए हम गैल्वेनोमीटर का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, दाएं हाथ के अंगूठे के नियम राइट हैंड थंब रूल को किसने प्रतिपादित किया था? मतलब जो राइट हैंड थंब रूल है वो किसने दिया था? Who stated the right hand thumb rule. तो जो फ्रेंड्स इसका आंसर रहेगा टेंथ का, टेंथ का रहेगा फोर्थ, मैक्सवेल ने दिया था, मैक्सवेल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, विभवांतर का एसआई मात्रक क्या है? विभवांतर का मात्रक क्या होता है? तो विभवांतर का मात्रक जो होता है वोल्ट होता है। विभवांतर का मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है, वोल्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। निम्नलिखित में से किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? मतलब प्रतिरोधों का संयोजन आपने पढ़ा होगा। प्रतिरोध जो है दो तरीके से संयोजित किए जाते हैं। एक को बोलते हैं श्रेणी क्रम, जिसको हम बोलते हैं सीरीज में, और एक होता है पैरेलल, जिसको हम बोलते हैं समांतर श्रेणी में। तो श्रेणी क्रम में आपने देखा होगा कि आर क्या होता है, R one plus R two plus R three ऐसे चलता है। मतलब क्या हुआ, इसमें जो रेजिडेंस है, जो प्रतिरोध है वो बढ़ता है, लेकिन इसने कहा है कि किस प्रतिरोध का मान बढ़ता है। हाँ बिल्कुल बढ़ता है, तो किसमें रहेगा, श्रेणी क्रम में। और समांतर क्रम में या पैरेलल में आपने क्या पढ़ा है, one upon R, one upon R one plus one upon R two. मतलब क्या है इसमें कि ये बहुत वन से भी कम हो जाता है। तो इसका आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स, इसका आंसर रहेगा ए, श्रेणी क्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति होती है। चुंबकीय जो बल रेखाएं होती हैं कैसी होती हैं, तो वो होती हैं काल्पनिक। फ्रेंड्स मान लीजिए ये चुंबक है आपका एक, ये चुंबक रहेगा तो कल जो चुंबकीय रेखाएं बनती हैं वो कैसे बनती हैं, ये ऐसे बनती हैं, ठीक है। तो ये क्या होती हैं, ये काल्पनिक रेखाएं होती हैं, ये काल्पनिक रेखाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तो जो आपका आंसर दे रखा है फोर्टीन का आंसर रहेगा, थर्ड रहेगा three point six into ten to the power six joule. क्या रहेगा, three point six into ten to the power six joule. Next question पर चलेंगे। नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत मतलब जो ऊर्जा के स्रोत कभी खत्म नहीं होंगे, जैसे सौर ऊर्जा है, कब खत्म होंगे हमें भी नहीं पता है, ठीक। तो बाकी जो नाभिकीय ऊर्जा, कोयले से प्राप्त ऊर्जा, प्राकृतिक गैस ऊर्जा, ये कुछ समय बाद जो है समाप्त हो जाएंगे, जो कि नॉन ये नॉन रिन्यूएबल होते हैं। और जो रिन्यूएबल होते हैं वो सौर ऊर्जा है, जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, इनको हम बोलते हैं रिन्यूएबल रिसोर्सेज। ये जो रिसोर्सेज हैं बाकी जो दे रखे हैं, ये कुछ टाइम के बाद अगर ख़त्म हो जाएंगे तो इनको बनने में जो है लाखों करोड़ों वर्ष लगेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा सोलहवां, कौन सा लेंस अपसारी लेंस कहलाता है? अपसारी और अभिसारी आपने पढ़ा होगा, तो अपसारी जो लेंस होता है वो होता है अवतल लेंस। अवतल लेंस जो होता है अपसारी होता है। ये है आपका अवतल लेंस या जिसको हम बोलते हैं कॉन्केव लेंस। फ्रेंड्स क्या होता है, कॉन्केव लेंस ऐसे बनता है, ठीक है। अब जब इसमें कोई जो वो जाती है रेज आएगी इस पर, तो ये क्या होगा, ये फैल जाएगी, ठीक है, ये फैल जाएगी। तो ये क्या है, अपसारी मतलब डाइवर्ज हो गई है। तो इसको हम बोल डाइवर्जिंग लेंस अगर पूछा जाए तो डाइवर्जिंग लेंस कौन सा होता है, अवतल लेंस होता है, कॉन्केव लेंस होता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन है? मतलब जो प्रकाश होता है उसके प्राथमिक कलर कौन से, प्राइमरी कलर कौन से होते हैं? तो रेड, ब्लू, ग्रीन ये तीनों कलर होते हैं, इसलिए जो इसका आंसर रहेगा डी रहेगा, all of these. Next question पर चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा नेत्र का रंगीन भाग होता है? तो जो नेत्र का आयरिस होता है, आयरिस होता है ये आंख का मतलब आई का कलर्ड पार्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। वन एच पी बराबर है, मतलब वन एच पी मतलब हॉर्स पावर जिसको बोलते हैं, वन एच पी किसके बराबर होता है? तो सात सौ छियालीस वोल्ट के बराबर होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि one H P equal to सात सौ छियासी वाट।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। विशालक शीशा जिसको मैग्नीफाइंग ग्लास बोलते हैं, आपने देखा होगा कि एक गोल सा रहता है, उसके यहाँ पर एक हैंडल सा लगा रहता है प्लास्टिक का, इसी को हम बोलते हैं मैग्नीफाइंग ग्लास। आपने ग्लास को जब टच करके देखा होगा तो यहाँ पर बीच से, मतलब बीच से थोड़ा मोटा सा रहता है ये, तो जो मोटे लेंस होते हैं बीच में टच करने पर उनको हम देखते हैं, उनको हम बोलते हैं अवतल लेंस या फिर कॉनकेव लेंस। क्या बोलते हैं, सॉरी गलत बोल दिया मैंने, बी आएगा इसका, कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं, उत्तल लेंस बोलते हैं, उत्तल लेंस बोलते हैं। ये जो लेंस होता है यहाँ पर लगा रहता है, इसको हम बोलते हैं उत्तल लेंस, मतलब कॉन्वेक्स लेंस, जिनका बीच से मोटे रहते हैं उनको हम बोलते हैं कॉन्वेक्स लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। जब किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण हैं, मतलब अगर पूछा जाए कि किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है तो जो गतिशील कण हैं वो क्या होते हैं, तो फ्रेंड्स वो होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। जो भी चालक तार रहेगा, मान लीजिए कोई चालक तार है, जब तक इसमें इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होंगे तब तक उसमें जो है विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो जो धातुओं का इसी यही गुण होता है कि उनमें इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं, इसी के कारण जो है वो धातु के चालक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। एम्पियर घंटा मात्रक है, एम्पियर घंटा किसका मात्रक है, तो एम्पियर घंटा जो है आवेश का मात्रक होता है फ्रेंड्स। एम्पियर घंटा किसका मात्रक होता है, आवेश का, ठीक। एम्पियर आवर जिस बोल सकते हैं, चार्ज मतलब आवेश का मात्रक होता है। आवेश का एक दूसरा मात्रक भी होता है, वो आपको कमेंट में करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मात्रक वाट के बराबर है, वाट के बराबर कौन सा है, तो 23 का आंसर होगा ए, जूल पर सेकंड जो होता है ये वाट के बराबर होता है। जूल पर सेकंड किसके मात्रक होता है, वाट के बराबर। अब आपको ये बताना है कि जो वाट होता है ये किसका मात्रक है। फ्रेंड्स कमेंट में बताना, इसका आंसर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दूंगा, आपसे वीडियो जब मैं बनाऊंगा नेक्स्ट साइंस की। लेकिन आपको ये कमेंट में बताना है कि वाट किसका मात्रक है या जूल पर सेकंड जिसको हम बोलते हैं। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, तो विद्युत धारा का मात्रक जो होता है एम्पियर होता है फ्रेंड्स। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सी है, पूछा जाए ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है, तो ग्लोबल वार्मिंग होती है कि जब कुछ गैसें ऐसी होती हैं जो सूर्य के प्रकाश की जो गर्मी होती है, मतलब जैसे सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर आया, आ तो गया गर्मी लेकर के, लेकिन वो वापस न जा पाए, कुछ एक लेयर सी गैसेज बना लेती हैं जो उसको एक कंबल की तरह कार्य करती हैं, तो वो गर्मी बाहर नहीं जा पाती है, मतलब वायुमंडल में नहीं जा पाती है। तो ये जो कंडीशन बनती है इसी को हम बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। और जो मुख्य गैस होती है उसकी होती है C O two, carbon dioxide gas. Next question चलेंगे। शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो शरीर में भोजन की जो पचना होता है वो होती है उपचयन अभिक्रिया होती है, 26 का ए होगी, जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीकरण भी बोल सकते हैं। कली चूना पर जब जल डाला जाता है तब अभिक्रिया होती है। फ्रेंड्स कली चूना क्या होता है, कली चूना जो पुताई के लिए होता है, जब आप लोग उसमें जल डालते होंगे तो आप लोग देखते होंगे गर्मी से निकलती है, ठीक है, पानी गर्म हो जाता है, तो वो होती है उष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। क्या होती है, उष्माक्षेपी एक्सोथर्मिक रिएक्शन जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, उष्माक्षेपी या एक्सोथर्मिक, इसमें उष्मा निकलती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? जो यहाँ पर दिए हुए हैं आपको ऑप्शन ऑप्शन तो आप लोगों ने मोस्ट रिएक्टिव पूछा है। आप लोगों ने एक सक्रियता श्रेणी पढ़ी होगी जिसमें क्या था कि जो हाइड्रोजन से जो नीचे ऊपर हैं, जैसे मान लीजिए ऊपर जाएंगे तो वो हाइड्रोजन को विस्थापित कर सकते हैं, कर देते हैं, हम ये बोलते हैं। मतलब क्या हुआ कि अगर हम ऊपर की तरफ जाते हैं तो रिएक्टिविटी जो है बढ़ती है और नीचे की तरफ आते हैं तो रिएक्टिविटी घटती है। तो जो आपको ऑप्शन दिख रहा है इसमें यहाँ पर सबसे पहले सी यू रहेगा, ठीक है, सी यू रहेगा, प्लेटिनम सबसे नीचे रहता है, ए यू एच जी, फिर एच जी रहेगा, फिर ए जी रहेगा और फिर ए यू रहेगा। तो मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर सी यू जो है सबसे ज़्यादा क्रियाशील रहेगा, मोस्ट रिएक्टिव रहेगा। तो जो इसका आंसर रहेगा सी यू रहेगा, मतलब कॉपर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। चूना जल का रासायनिक सूत्र है, चूना जल का मतलब जिसको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं, C A O H whole twice. तो क्या बनेगा, C A O H whole twice. कैसे बनता है ये? कैल्शियम जो होता है उस पर प्लस के टू चार्ज होते हैं और ओ एच निगेटिव पर जो है एक निगेटिव का चार्ज होता है। तो क्या बनेगा जब ये रिएक्ट करेगा सी ए ओ एच और ये जो टू यहाँ पर है आपको दिख रहा है, ये टू जो है इधर आ जाएगा यहाँ पर, तो C A O H whole twice बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, उसका पीएच मान होगा। तो कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, उसका पीएच मान क्या होगा? तो फ्रेंड्स एक होता है पीएच वैल्यू, आपने पढ़ा होगा, जो सात वैल्यू जिसकी रहती है उसको हम बोलते हैं उदासीन। अगर सात से कम रहती है तो उसको हम बोलते हैं एसिड। क्या बोलते हैं? एसिड। और अगर सात से ज़्यादा है जैसे आठ नौ दस, तो उसको हम बोलते हैं बेस, ठीक है। तो अब यहाँ पर बोला है कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, तो जो लाल लिटमस को नीला कर देते हैं वो होते हैं क्षार। अब क्षार की पीएच वैल्यू क्या रहेगी? यहाँ पर दो ऑप्शन दिए हैं ए और बी में दस और ग्यारह। तो मतलब क्या हुआ कि ए और बी दोनों हो सकते हैं, ठीक है, ए और बी दोनों हो सकते हैं उसकी पीएच वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक बंध होते हैं? जो क्वेश्चन है थर्टी वन, एल्काइन में कार्बन कार्बन के मध्य कितने बंध होते हैं? तो आंसर रहेगा इसका सी रहेगा थर्ड, एल्काइन का आंसर सी थर्ड। ग्लूकोज का आणविक सूत्र है, मतलब ग्लूकोज जो होता है उसका सूत्र क्या होता है? तो उसका आंसर है A C six H twelve O six, C six H twelve O six जो होता है ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है। उच्च वसी अम्लों के सोडियम लवण कहलाते हैं, उच्च वसी अम्लों के सोडियम लवण कहलाते हैं तो उनको हम बोलते हैं साबुन। आपको एक क्वेश्चन बनता है साबुनीकरण किसे कहते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप उसको ज़रूर याद करें। मैंने इसकी वीडियो भी बना रखी है, आपने अगर नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं कि साबुनीकरण क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक हैं, मतलब जिन ग्रुप में सी एच ओ होता है, फंक्शनल ग्रुप जिनका सी एच ओ हो, उसको हम क्या बोलते हैं? तो फ्रेंड्स इसका आंसर रहेगा ए रहेगा एल्डिहाइड। क्या रहेगा इसका आंसर? ए रहेगा एल्डिहाइड। नेक्स्ट चलेंगे थर्टी फाइव पर। थर्टी फाइव क्या है?
आवर्त सारणी में किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु त्रिज्या पर क्या फर्क पड़ेगा? On moving from left to right in a period of periodic table atomic radius of element. मतलब क्या बोल रहे हैं कि जब आप इधर की तरफ जाएं, मतलब मान लीजिए ये आवर्त है जिसको हम बोलते हैं पीरियड, ठीक है, right in a period of periodic table. अगर आप पीरियड की तरफ इधर जाएंगे तो इधर जाने पर क्या रहेगा फ्रेंड्स, जो त्रिज्या रहती है वो जो है घटती जाती है। क्या होती है? घटती है, ठीक, बाएं से दाएं जाने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्नांकित तत्वों को उनके अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाएं। अधातु गुण के साथ बताना है आपको। Arrange the following element in the order of their increasing non metallic character. Non metallic character को करेक्टर को आपको बता दूं मैं, जब हम पीरियड में ऐसे जाते हैं, मतलब दाएं से बाएं से दाएं की तरफ जाते हैं, तो क्या होता है कि जो रहती है इनकी धातु क्रियाशीलता, मतलब मेटेलिक करेक्टर, वो कम होती जाती है। तो जो 36 है, 36 का जो आंसर रहेगा बी रहेगा, बी रहेगा, L I B E C O और एफ, इसका जो है सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट रहेगा सिलिकॉन क्या है, तो सिलिकॉन फ्रेंड्स आपको पता ही होगा ये उपधातु होता है। सिलिकॉन क्या होता है? उपधातु होता है। निम्नलिखित में कौन विद्युत धनात्मक तत्व है, मतलब किसमें जो है विद्युत धनात्मक होता है, तो आपको पता होगा सोडियम जो होता है एन ए पॉजिटिव होता है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? सी, सोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा Tehri dam, Tehri dam has been constructed in which state. Tehri dam किस स्टेट पर बनाया गया है, तो इसका आंसर जो रहेगा उत्तराखंड में रहेगा, उत्तराखंड में टिहरी डैम बनाया गया है। निम्नांकित में से किस धातु को केरोसिन में डुबोकर रखते हैं, तो किस धातु को केरोसिन में डुबोकर रखते हैं, तो इसका जो आंसर रहेगा बी रहेगा, सोडियम। आंसर क्या रहेगा? 40 का बी रहेगा। फ्रेंड्स इस वीडियो में हम 40 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, तो 40 का जो आंसर रहेगा बी रहेगा। इससे जो आगे के जो 40 क्वेश्चन है उसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, जो हमारी साइंस की नेक्स्ट वीडियो होगी। इसलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ लें और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उनके लिए हमारे साथ बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले समय में भी नोटिफिकेशन मिलता रहे। Okay friends, thank you for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।